दोस्तों फाइनली XUV 3XO आपकी मार्केट में आ चुकी है, इसकी बुकिंग्स ओपन हो चुकी हैं और आज मैं आपसे इस वीडियो में बात करने वाला हूं XUV 3XO के बेस वेरिएंट की MX1 की और इसको आज हम कंपेयर करेंगे nexon के बेस वेरिएंट से जो कि आपका आ जाता है स्मार्ट के नाम से। इन दोनों गाड़ियों को कंपेयर करने की वीडियो बहुत ज्यादा डिमांड में थी, मुझसे कई लोगों ने रिक्वेस्ट की थी, तो फाइनली आज हम इन दोनों गाड़ियों को कंपेयर करने वाले हैं। अब जैसे कि मैंने अपनी हर कंपेरिजन वीडियो में किया है, मैंने हमेशा से आपके लिए वो पॉइंट्स पे एम्फेसिस दिया है और पूरी अपनी एनालिसिस करके आपको वो बातें बताई हैं जिससे आपका कार बाइंग प्रोसेस बहुत ज़्यादा ईज हो सके और आप अपने हार्ड अर्न्ड मनी को ऐसी जगह ऐसी गाड़ी में लगा सकें जिससे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट और ज़्यादा से ज़्यादा फायदा देखने को मिल रहा है। नमस्कार दोस्तों, आप हैं EM cars every made cars पर, जहां पर आपको automotive related all sorts of information provide की जाती है विद कंप्लीट ऑनेस्टी। अगर आप इसी तरह का कंटेंट देखना पसंद करते हैं तो आगे बढ़ने से पहले जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए। अब देखिए दोस्तों, किसी भी दो गाड़ियों के बीच में कंपैरिजन आप ब्रोशर पढ़ के भी समझ सकते हैं, लेकिन हमारा वीडियो बनाने का पॉइंट ऑफ व्यू होता है ये बताना कि आपको उसमें जितना पैसा किसी एक पर्टिकुलर गाड़ी में आप लगा रहे हो तो उसमें आपको क्या कुछ बेहतर देखने को मिल रहा है दूसरी गाड़ी के मुकाबले। तो दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा इन दोनों गाड़ियों के बेसिक्स के बारे में कि यहाँ पर आपको क्या कुछ बेसिक चीजें, स्टैंडर्ड चीजें देखने को मिलती है, और फिर मैं आपको उसके बाद में बताऊंगा कि आपके लिए XUV 3XO में जाना या टाटा नेक्सॉन में जाना किसमें ज्यादा फायदा आपको देखने को मिल रहा है। ये जो वीडियो है ये एक तरीके से आपको गाइड करेगी, लेकिन I would recommend final decision आप दोनों गाड़ियों को अच्छे से थोरो टेस्ट ड्राइव लेकर ही बनाइएगा। अब शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहले इन दोनों गाड़ियों के बेसिक स्टैंडर्ड फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले आपका आ जाएगा इंजन। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो XUV 3XO में आपको 1200 सीसी का थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है, जो आपका एम स्टैलियन सीरीज का इंजन है, जो 110 bhp की पावर और 200 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क जनरेट करता है। वहीं अगर हम nexon की बात करेंगे तो यहाँ पर भी हमें 1200 सीसी का turbocharge three cylinder petrol engine देखने को मिलता है, जो रेवोट्रॉन सीरीज का इंजन है, जो 118 bhp की पावर और 170 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क जनरेट करता है। उसके बाद में दोस्तों अगर इन दोनों गाड़ियों की डायमेंशंस को कंपेयर करें, दोनों गाड़ियों की लेंथ हमें सिमिलर देखने को मिल जाती है, पांच एम एम nexon आपकी ज्यादा है। उसके अलावा विड्थ आपकी XUV 3XO की ज्यादा है यहाँ पर। उसके साथ साथ व्हील बेस आपको XUV 3XO का ज्यादा देखने को मिलता है 2600 mm का, जो कि nexon से काफी ज्यादा है। और ग्राउंड क्लियरेंस XUV 3XO की 201 mm है और nexon की 208 mm है। उसके बाद में दोस्तों अगर दोनों गाड़ियों के कंपनी के लिए माइलेज को कंपेयर करें तो यहाँ पर XUV 3XO का माइलेज आपको 18.89 किलोमीटर पर लीटर और रेंज 793 किलोमीटर और nexon का माइलेज 17.44 किलोमीटर पर लीटर और रेंज 767 किलोमीटर आपको देखने को मिल जाती है। उसके बाद में दोस्तों अगर हम टायर्स की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर XUV 3XO में आपको दो सौ पाँच पैंसठ आर सोलह के टायर्स देखने को मिलते हैं और नेक्सॉन में आपको एक सौ पचानवे साठ आर सोलह के टायर्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों अगर हम बूट स्पेस की बात करें तो यहाँ पर XUV 3XO में आपको तीन सौ चौसठ लीटर्स का बूट स्पेस देखने को मिलता है, फ्यूल टैंक बयालीस लीटर्स का है और नेक्सॉन में आपको तीन सौ बयासी लीटर्स का बूट स्पेस और फ्यूल टैंक चवालीस लीटर्स का देखने को मिल जाता है। ये वो डिफरेंसेस थे जो कि आपको इन दोनों गाड़ियों में बेसिक स्टैंडर्ड फीचर्स में देखने को मिलते हैं। उसके बाद में now you can take a pen and paper और अब जो मैं आपको बातें बताऊंगा उसके बेसिस पे आप इन दोनों गाड़ियों में से अपने लिए चूज कर सकते हैं कि कौन सी आपके लिए बेहतर है। लेकिन मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि यहाँ पर हमारे पास एक क्लियर विनर है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि XUV 3XO में आपको ओवर nexon क्या कुछ बेहतर देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर इन दोनों गाड़ियों के अगर प्राइस को देखोगे तो यहाँ पर XUV 3XO आपकी 7.49 लाख रुपीस से स्टार्ट होती है, जबकि आपकी टाटा nexon 8.15 लाख रुपीस से स्टार्ट होती है। यानी कि यहाँ पर मोटा मोटा आपका पैंसठ हजार रुपए nexon जो है वो कॉस्टली है XUV 3XO से। तो प्राइस पॉइंट के मामले में यहाँ पर XUV 3XO आगे निकल जाती है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बेस वेरिएंट से ही XUV 3XO में आपको सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन देखने को मिलता है, जबकि nexon में आपका जो फेसलिफ्ट मॉडल है वहां पर आपको फाइव स्पीड मैनुअल देखने को मिल जाता है। तो छह गियर के हिसाब से यहाँ पर आपका स्पीड रेशो अच्छे से डिवाइड हो जाता है। उसके बाद में दोस्तों XUV 3XO की अगर हम डायमेंशंस को देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको व्हील बेस 2600 mm का देखने को मिलता है, जबकि nexon में काफी कम है। उसके साथ साथ यहाँ पर विड्थ भी आपको XUV 3XO की ज्यादा देखने को मिल जा रही है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर इस गाड़ी के अंदर आपको चारों डिस्क ब्रेक देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको ड्राइवर आर्मरेस्ट भी देखने को मिल जाता है विद स्टोरेज। यहाँ पर आपकी सीट्स रियर वाली 60-40 स्प्लिट के साथ में आती है, तो अगर आपके पास में लगेज ज्यादा है और तीन पैसेंजर हैं तो आप एक सीट को रिक्लाइन कर कर वहां पर अपने लगेज को एकोमोडेट कर सकते हैं। दोस्तों इस गाड़ी के बेस वेरिएंट से ही MX1 से ही आपको रियर एसी वेंट्स का सपोर्ट देखने को मिलता है, तो पीछे बैठने वाले पैसेंजर्स को कन्वीनियंस रहेगी कि उनको वहां पर गर्मी नहीं लगेगी और वहां पर एयर फ्लो उनके लिए अवेलेबल होगा। उसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आपके O R V Ms electronically adjust आ जाते हैं, जबकि nexon में आपके इंटरनली एडजस्टेबल आते हैं। और यहाँ पर आपको तीन साल अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी देखने को मिलती है, जबकि nexon में तीन साल एक लाख किलोमीटर्स की आती है। एक लाख किलोमीटर्स भी मोर देन इनफ होते हैं। दोस्तों यहाँ पर इस गाड़ी के अंदर XUV 3XO में आपको टायर प्रोफाइल भी बेहतर देखने को मिलती है। यहाँ पर आपके टायर ज्यादा चौड़े हैं, दो सौ पाँच एम एम है, जबकि आपका nexon में एक सौ पचानवे एम एम के टायर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। हालांकि लेंथ दोनों की सेम है, सोलह इंच के टायर दोनों में आपको देखने को मिलते हैं। अगर मैं यहाँ पर nexon को देखूँ तो nexon में सिर्फ एक चीज इससे अबव है, जो कि है यहाँ पर आपको एलईडी हेडलैम्प का सेटअप देखने को मिल जाता है, जबकि XUV 3XO में आपका प्रोजेक्टर बेस्ड हेलोजन हेडलैम्प का सेटअप देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास एक क्लियर विनर है। XUV 3XO आपकी हर मामले में हर तरीके से nexon के बेस वेरिएंट से ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है और ये गाड़ी भी आपकी फाइव स्टार रेटेड है और ये गाड़ी आपकी छह एयरबैग्स के साथ में एज स्टैंडर्ड आपको बेस वेरिएंट से ही देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर इस गाड़ी के अंदर बहुत कमाल की चीजें आपको देखने को मिल रही है और डेफिनेटली यहाँ पर आप nexon के ऊपर इसको कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन फिर भी आई वुड रिकमेंड कि आप शोरूम जाकर अच्छे से टेस्ट ड्राइव लेकर ही अपना मन बनाइएगा और फिर फाइनली डिसाइड कीजिएगा कि आपको किस गाड़ी के साथ जाने में ज्यादा फायदे का सौदा लगता है। अगर आपके मन में इसी गाड़ी को लेकर या किसी और गाड़ी को लेकर कोई कंपेरिजन है तो आप जरूर मुझे कमेंट्स में मेंशन कीजिएगा। I will try to make a video on that. उसके अलावा दोस्तों मैंने XUV3XO के सभी इंजन ऑप्शंस को ड्राइव किया है, जिसमें मैंने इसके टर्बो स्पोर्ट पेट्रोल इंजन को ड्राइव किया है, मैंने इसके पेट्रोल मैनुअल को कई बार ड्राइव किया है और उन सभी की वीडियोस जो है मेरे चैनल पर पड़ी हुई हैं। आप उनको जाकर जरूर से देख सकते हैं और आप समझ सकते हैं कि इस गाड़ी के अंदर ड्राइवेबिलिटी आपको क्या कुछ करके देखने को मिल जाती है। खासकर जो इसका XUV 300 का जो टर्बो पेट्रोल वाला इंजन आता है, जो यानी कि आपका बेस वेरिएंट से स्टार्ट होता है, मैंने उसके दो दो ड्राइव रिव्यूज किए हुए हैं, तो मैं लिंक्स को डिस्क्रिप्शन में और उसके साथ साथ आई बटन में प्लेस कर दूंगा ताकि वहां से आप जाकर उन वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप इस गाड़ी के लिए इंटरेस्टेड हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आने वाले टाइम में मैं अपने चैनल पर इस गाड़ी के बारे में इसके ड्राइव रिव्यू और उसके साथ साथ जो नया ऑटोमेटिक टॉर्क कन्वर्टर वाला गियरबॉक्स आया है उसकी भी ड्राइव रिव्यू मैं अपने चैनल पर पोस्ट करूंगा। और दोस्तों मैं इस गाड़ी के इन वेरिएंट कंपैरिजंस और इसके और गाड़ियों से कंपैरिजंस भी पोस्ट करूंगा। अभी हाल ही में मैंने इसका MX1 का MX2 Pro के साथ में कंपैरिजन रिव्यू किया था और मैंने पोस्ट किया था, और उसके साथ साथ मैंने इसके बेस वेरिएंट को ब्रीजा के साथ भी कंपेयर किया था। अगर आप उन वीडियोस के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप जाकर उनको भी जरूर देखिएगा। Thank you so much for watching this video. Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।